कहानियों का अंडरडॉग हमेशा से ही दर्शकों का फेवरेट होता है। विज्ञान की दुनिया में भी एक ऐसा एक किरदार है, जिसका नाम है NICOLA TESLA. फैंस के लिए Tesla हीरो है, कम संसाधन में बढ़ा, काम करने वाला, दुनिया बदल देने वाला हीरो। लेकिन इस हीरो के सामने एक विलेन है, जो अपनी चालाकी से हर समय हीरो को नीचे खींचने की कोशिश करता है। Tesla की कहानी में ये किरदार thomas edison निभाते हैं। Tesla AC current की खोज करते हैं तो edison हाथियों को करंट लगाकर लोगों को डराने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि Tesla का करंट तो जानलेवा है। हीरो हार जाता है, लेकिन यह हार नहीं मानता। उसकी मौत के बाद दुनिया को उसकी कीमत का एहसास होता है। Tesla का एक भक्त उसके नाम से एक कंपनी बनाता है और एक दिन ये कंपनी edison की कंपनी को पीछे छोड़ देती है। मिथकों के रूप में सुनाई जाने वाली ये कहानी आपने कई बार सुनी होगी। आज आपको Tesla से जुड़ी एक दूसरी कहानी बताएँगे, जिसके बाद आपको पता चलेगा कि Tesla की कहानी में edison सिर्फ लेवल वन के विलेन है, फाइनल बॉस तो कोई और ही है। कहानी की शुरुआत होती है साल 1888 में। NICOLA TESLA के लिए ये साल काफी अच्छा था, क्योंकि इस साल Tesla ने की नए आविष्कारों का पेटेंट हासिल किया, मसलन induction motor और आर्क लाइट। इस समय तक edison और Tesla का रास्ता अलग अलग हो चुका था। edison की राह डीसी वाली थी तो Tesla की राह AC वाली। edison की तमाम तिकड़म भिड़ाने के बाद भी जीत AC की हुई, लिहाजा जीता कौन? जीता तो हमारा हीरो Tesla ही, लेकिन जो जीत जाए वो अंडरडॉग कैसा। Tesla ने अपने पेटेंट जॉर्ज वेस्टिंगहाउस नाम के एक उद्योगपति को बेच दिए, या कहें किराए में दे दिए। बदले में Tesla को वेस्टिंगहाउस की कंपनी में साठ हजार डॉलर के स्टॉक और रॉयल्टी मिली। रॉयल्टी का हिसाब यूं था कि कंपनी जितनी ज्यादा बिजली बेचती, Tesla को उतना अधिक पैसा मिलता। सब कुछ तय होने के बाद वेस्टिंगहाउस कंपनी AC वाली बिजली बेचने लगी। सब कुछ सही चल रहा था कि edison एक बार फिर टांग अड़ाने पहुंच गए। edison की जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी ने वेस्टिंगहाउस कंपनी पर केस कर डाला। केस के चक्कर में जब खर्चा बहुत बढ़ गया, वेस्टिंगहाउस भागे भागे Tesla के पास पहुंचे और उनसे गुजारिश की कि वो अपनी रॉयल्टी छोड़ दे और पेटेंट भी मुफ्त में कंपनी को दे दे ताकि खर्चा बच सके। वेस्टिंगहाउस ने मुसीबत के वक्त Tesla की मदद की थी, लिहाजा Tesla ने कॉन्ट्रैक्ट फाड़ा और करोड़ों की रॉयल्टी छोड़कर चलते बने। बिजली की लड़ाई यहीं खत्म हो गई। चूंकि Tesla का दिमाग खुद बिजली था, इसलिए वो नई खोज, नए आविष्कारों में जुट गए। साल एक हजार आठ सौ सत्तानवे में Tesla ने एक और जबरदस्त चीज का पेटेंट फाइल कर दिया। इस आविष्कार का नाम था Tesla Coil. ये एक प्रकार का ट्रांसफार्मर था जिसमें एक लोहे के कोर के आसपास लैमिनेटेड तांबे के तार के दो कॉइल लगे होते थे। इस कॉइल में हाई वोल्टेज ऊर्जा पैदा होती थी, लिहाजा Tesla ने इसका इस्तेमाल रेडियो कम्युनिकेशन के लिए करने की ठानी। साल एक हजार आठ सौ निन्यानवे में एक परीक्षण के दौरान उन्होंने बिना तार हवा में कुछ दूरी पर बल्ब जला दिए। Tesla को विश्वास हो गया कि इस तकनीक के जरिए वो न सिर्फ हवा में संदेश भेज सकते हैं, बल्कि लंबी दूरी तक बिना तार बिजली भी ट्रांसफर कर सकते हैं। इस सपने को अमली जामा पहनाने के लिए और बड़े स्तर पर परीक्षण की जरूरत थी, लेकिन Tesla सफल होते इससे पहले ही एक और विलेन उनकी जिंदगी में आ खड़ा हुआ। ये शख्स कौन था, उसके लिए थोड़ा पीछे चलते हैं। साल 1888 में जर्मन वैज्ञानिक हाइनरिक हर्ट्ज ने एक प्रयोग के जरिए प्रूव किया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगे एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सकती हैं। इस खोज के साथ ही दुनिया भर में वैज्ञानिकों के बीच नई होड़ शुरू हो गई, बिना तार से एक जगह से दूसरी जगह तक संदेश भेजने की होड़।
इस रेस में दो लोग सबसे आगे थे, वैसे तीन थे, लेकिन तीसरे की कहानी थोड़ा आगे जाकर बताएँगे। अभी के लिए दो लोगों के बारे में जानिए। इनमें से एक तो Tesla ही थे, दूसरे थे इटली के आविष्कारक गुइलेल्मो marconi. वही marconi जिन्हें हम बचपन से रेडियो के आविष्कारक के नाम से जानते आए हैं। marconi को ये ख्याति कैसे मिली? marconi एक हज़ार आठ सौ इक्यानवे से इस दिशा में काम कर रहे थे। ठीक इसी समय Tesla ने भी रेडियो ट्रांसमिशन में रुचि लेना शुरू कर दिया था। हालाँकि एक अंतर ये था कि Tesla को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों पर भरोसा ही नहीं था। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंग जैसी कोई चीज होती है, ये मानने में Tesla को 30 साल और लगे। इसके बावजूद एक हज़ार आठ सौ पचानवे में Tesla ने घोषणा की कि वो अपने तरीके से एक रेडियो संदेश भेजकर दिखाएँगे। ये परीक्षण होता उससे पहले ही Tesla की लैब में आग लग गई, जिसमें Tesla का सारा पुराना काम जलकर राख हो गया। ठीक इसी समय marconi हवा में रेडियो संदेश भेजने में सफल हो गए और साल एक हज़ार आठ सौ छियानवे में लंदन में उन्होंने इस तकनीक का पेटेंट भी हासिल कर लिया। marconi एक बड़े और संभ्रांत परिवार से आते थे, इसलिए जल्द ही उन्होंने अपनी कंपनी खोल ली और business शुरू करने के लिए अमेरिका में भी पेटेंट दाखिल कर दिया। 10 नवंबर 1901 को दाखिल की गई इस पेटेंट अर्जी को पेटेंट ऑफिस ने खारिज कर दिया। उन्होंने कहा, इस तकनीक के पेटेंट पर Tesla का हक है। इधर marconi को आगे बढ़ता देख Tesla ने भी अपने परीक्षण की स्पीड तेज कर दी। हालाँकि इस काम के लिए उन्हें काफी सारे पैसों की जरूरत थी। Tesla ने अमेरिका के एक बड़े उद्योगपति जेपी मॉर्गन से मदद मांगी। मॉर्गन राजी हो गए और उन्होंने Tesla को डेढ़ लाख डॉलर दे दिए। अपने परीक्षण के लिए Tesla ने 200 एकड़ का एक प्लॉट खरीदा। प्लान के अनुसार इस प्लॉट में एक सौ सत्तासी फीट का एक टावर बनाया जाना था, जिसके ऊपर अड़सठ फीट व्यास का एक अर्धगोलाकार गुंबद बनाया जाता। 1901 में इस टावर पर काम शुरू हुआ, लेकिन तभी Tesla को एक और बुरी खबर मिली। 12 दिसंबर 1901 के रोज marconi अटलांटिक महासागर के पार रेडियो संदेश भेजने में सफल हो गए। हालाँकि इस काम में जिस डिटेक्शन उपकरण का इस्तेमाल हुआ था वो marconi की नहीं, भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु की खोज थी। नवंबर एक हज़ार आठ सौ चौरानवे में उन्होंने एक प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट के जरिए माइक्रोवेव के अस्तित्व को पहली बार प्रूव किया। कलकत्ता के टाउन हॉल में बंगाल के गवर्नर सर विलियम मैकेंजी के सामने ये प्रदर्शन किया गया था। बोस ने बारूद में विस्फोट कर बिना तार की मदद लिए दीवार के पार एक घंटी बजाकर दिखाई थी। बाद में बोस ने बंगाली में इस पर एक शोध पेपर भी लिखा, जिसे नाम दिया अदृश्य आलोक। इसमें उन्होंने थियरी दी कि न दिखाई देने वाली ये तरंगे दीवार के आर पार जा सकती हैं, इसलिए इनका उपयोग कर बिना तार की मदद लिए संदेश भेजे जा सकते हैं। अटलांटिक के पार संदेश भेजने के लिए marconi ने जो डिजाइन बनाया था वो बोस के आविष्कार mercury cohenon with telephone detector की तकनीक पर आधारित था। बोस को इसका श्रेय नहीं मिला। एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे में जेसी बोस ने अपने वायरलेस के काम करने के तरीके पर एक पेपर रॉयल सोसाइटी में पब्लिश करवाया, लेकिन बोस की वो डायरी खो गई जिसमें इस आविष्कार से जुड़ी सारी डिटेल थी। दूसरी ओर marconi ने बोस के आविष्कार के व्यावसायिक फायदों को समझ लिया और अपने बचपन के दोस्त लुइजी सोलारी के साथ मिलकर एक बेहतर डिजाइन बना लिया। marconi ने जो डिजाइन बनाया था उसमें बोस के साथ साथ Tesla के पेटेंट की चोरी भी शामिल थी। Tesla के एक इंजीनियर दोस्त ने जब Tesla को इस बारे में चेताया, Tesla ने जवाब दिया, अच्छा आदमी है, तरक्की करना चाहता है, करने दो, वैसे भी अपने काम के लिए सत्रह पेटेंट तो वो मेरे ही इस्तेमाल कर रहा है। Tesla मानकर चल रहे थे कि चूँकि पेटेंट उनके पास है, इसलिए उनके साथ अन्याय नहीं होगा। लेकिन Tesla के साथ एक बार फिर वही खेल हुआ। 1901 से 1905 तक Tesla अपने टावर के साथ एक्सपेरिमेंट करते रहे, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। ये देखकर जेपी मॉर्गन ने उनकी फंडिंग रोक दी। Tesla पर कर्जा चढ़ने लगा। मजबूरी में उन्हें अपना परीक्षण रोकना पड़ा। उधर marconi की कंपनी ने ब्रिटेन में धंधा करना शुरू कर दिया था। कुछ ही साल में उनकी कंपनी का स्टॉक तीन डॉलर प्रति शेयर से बाईस डॉलर प्रति शेयर पहुँच गया। अमेरिकी अरबपति एंड्रू कार्नेगी ने marconi की कंपनी में निवेश किया। दिस इज business वाली स्टाइल में दंदनाते हुए edison आए और marconi से बोले, लो भाई हमारा पैसा भी इन्वेस्ट कर लो। इनके अलावा जेपी मॉर्गन भी marconi के साथ हो लिए। Tesla अकेले पड़ गए। लड़खड़ाते अंडरडॉग को किस्मत की एक और लात पड़ी। साल 1904 में पेटेंट कंपनी ने अचानक अपना फैसला बदलते हुए marconi को रेडियो का पेटेंट भी दे डाला। marconi रेडियो के आविष्कारक बन गए और यही बात दुनिया को पढ़ाई गई। पेटेंट ऑफिस ने ऐसा क्यों किया, पक्के से नहीं कहा जा सकता, लेकिन इतना तय था कि धंधे के हिसाब से Tesla के बजाय marconi ज्यादा फायदेमंद थे। पेटेंट चला गया, परीक्षण फेल हो गया, लेकिन Tesla अब भी मायूस ना हुए। सब्र का बांध टूटा जब साल 1909 में नोबेल पुरस्कारों की घोषणा हुई और वायरलेस टेलीग्राफी की खोज के लिए marconi को नोबेल पुरस्कार दे दिया गया। इस बात से Tesla इतने नाराज हुए कि उन्होंने marconi की कंपनी पर केस कर डाला। इतनी बड़ी कंपनी से टकराने के लिए जो पैसा चाहिए था वो Tesla के पास नहीं था, लिहाजा केस घिसटता रहा। आखिर में साल 1943 में Tesla को न्याय मिला। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय देते हुए रेडियो का पेटेंट दोबारा Tesla के नाम कर दिया। हालांकि तब तक बहुत देर हो चुकी थी। फैसला आया उससे पहले ही Tesla की मौत हो चुकी थी। इसके पीछे भी कोर्ट की भलमनसाहत नहीं, कुछ और कारण था। हुआ ये कि तब फर्स्ट वर्ल्ड वार में अमेरिकी सरकार ने रेडियो का उपयोग किया, वो भी marconi से बिना पूछे। marconi ने सरकार पर केस कर दिया। इसी केस में सरकार को बचाने के लिए कोर्ट ने रेडियो का पेटेंट Tesla के नाम कर दिया। Tesla के साथ देर से ही सही कुछ न्याय हुआ। हालांकि इसके बाद भी रेडियो के आविष्कारक के रूप में marconi ही जाने गए और भारत के वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु, जिन्हें इस खोज का कम से कम आधा क्रेडिट मिलना चाहिए, उन्हें क्रेडिट मिलने में 100 साल से ऊपर लग गए। 2012 में भारतीय वैज्ञानिकों के प्रयासों से सर जगदीश बसु को रेडियो फ्रीक्वेंसी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का फाउंडिंग फादर होने का श्रेय मिला।